C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू, पांचवां पाठ, Akritiyon Ka Kamaal, पृष्ठ Sankhya साठ। चलो पटाखा बनाएँ। इस पृष्ठ पर छह चित्र दिए गए हैं, जिसमें एक कागज के माध्यम से पटाखे बनाने की विधि बताई गई है। हमने एक कागज को लेकर उसे दो बराबर भागों में मोड़ा, फिर ऊपर वाले हिस्से को दो बराबर भागों में अंदर की तरफ मोड़ दिया, फिर एक बार दोबारा उसे अंदर की तरफ मोड़ा, उसके बाद मोड़े वाले हिस्से को बाहर की तरफ रखते हुए बीच से मोड़ दिया, फिर मोड़े गए हिस्से को बंद वाली तरफ से नीचे से पकड़ा और पूरे कागज को खुली वाली तरफ से नीचे से पकड़ा और अब मुड़े वाले हिस्से को बाहर की तरफ खींच दिया तो उसका दूसरा सिरा चोंच की तरह नीचे आ जाएगा और इसी चोंच को पकड़कर हम उसे ऐसा जोरदार झटका देंगे तो आवाज आएगी पटाख। तो बन गया पटाखा। पृष्ठ Sankhya इकसठ, Akritiyon का खेल। इस पृष्ठ पर त्रिभुज, Aayat, Varg और वृत्त के द्वारा एक जोकर बनाया गया है। इसमें आपने लाल, नीला, पीला और हरा रंग भरना है। जैसा कि नीचे दिखाया गया है उसके हिसाब से जोकर में रंग भरो। Trikon वाले हिस्से को लाल रंग से भरो, Aayat वाले हिस्से को नीले रंग से, Varg को पीले से और गोले को हरे रंग से भरो। तो इस तरह तुम्हारा रंग बिरंगा जोकर हो गया तैयार। पृष्ठ Sankhya बासठ। हर आकृति में कितने कितने Trikon हैं। यहां पर तीन आकृतियां दी गई हैं। पहली आकृति चार भुजाओं वाली है, दूसरी आकृति छह भुजाओं वाली है और तीसरी आकृति तीन भुजाओं वाली है। हर आकृति को रेखाओं की मदद से तिकोनों में बांटा गया है। अब आपको यह बताना है कि हर आकृति में कितने कितने Trikon हैं। इसी पृष्ठ के अगले हिस्से में वर्गों की मदद से चार आकृतियों को दर्शाया गया है। इन आकृतियों में सबसे बड़ी Aayat ढूंढो। पृष्ठ Sankhya तिरसठ। इस पृष्ठ पर कुछ बच्चे छोटू, गुड्डू, बंटी, टिंकू, राजा और मीता एक खेल खेल रहे हैं।
ये खेल वो मेज के चारों तरफ खड़े होकर खेल रहे हैं। किनारे और कोने। मीता और उसके पांच दोस्त एक खेल खेल रहे थे। टिंकू की आंखों पर पट्टी बंधी थी। उससे कहा गया कि वो तब तक ताली बजाता रहे जब तक वो चाहे। बाकी बच्चे मेज के चारों ओर घूमे। जैसे ही टिंकू ताली बजाना बंद करे, वैसे ही दूसरे सारे बच्चे जहां हों वहां रुक जाएं। जो भी किसी कोने पर नहीं होगा वो आउट। अब आंखों पर पट्टी बांधने की उसकी बारी होगी। क, चित्र को देखो, क्या तुम बता सकते हो कि कौन आउट है? ख, गुड्डू कहां खड़ी है? ग, क्या इस खेल को हम किसी गोल मेज के चारों तरफ घूमते हुए खेल सकते हैं? क्यों? हमारे चारों तरफ कई ऐसी चीजें हैं जिनके किनारे सीधे होते हैं। उदाहरण के लिए किताब का किनारा, कुर्सी का किनारा, पतंग का किनारा। पृष्ठ Sankhya चौसठ। कई ऐसी चीजें भी होती हैं जिनके किनारे घुमावदार अर्थात वक्र होते हैं। उदाहरण के लिए पहिए का किनारा, थाली का किनारा। क, अपने चारों ओर देखो, उन चीजों की पहचान करो जिनके किनारे घुमावदार हैं और जिनके किनारे सीधे हैं। ख, क्या सीधे किनारे वाली चीजों के कोने होते हैं? ग, क्या घुमावदार किनारे वाली चीजों के कोने होते हैं? घ, ऐसी चीजें ढूंढने की कोशिश करो जिनमें दोनों तरह के किनारे हैं, सीधे भी घुमावदार भी। कितने मोड़ कितने कोने। एक, एक आयताकार कागज का टुकड़ा लो। दो, उसके कोनों को गिनो। तीन, अब उसके एक कोने को मोड़ दो। बताओ, क, उसके कितने कोने हो गए? ख, दो कोने मोड़ते तो कितने कोने बनते? तीन कोने मोड़ते तो? चार कोने मोड़ते तो? क्या तुम भी इसी कागज को किसी ऐसे तरीके से मोड़ सकते हो कि इसके केवल तीन कोने रह जाएं? तुम केवल दो बार ही कागज को मोड़ सकते हो। इसके बाद तुम्हें कैसी आकृति देखने को मिलेगी? चार, इसी काम को कागज के एक वर्गाकार टुकड़े के साथ करो। पृष्ठ Sankhya पैंसठ। पांच, क्या तुम वर्गाकार कागज के सभी कोनों को इस तरीके से मोड़ सकते हो कि उसके चार ही कोने रहें?
यहाँ पर नीली पीली एक तालिका दी गई है। इसमें उन चीजों के नाम के आगे सही का निशान लगाओ जिनके की कोने होते हैं। साथ ही उन चीजों के किनारों और कोनों की संख्या का पता लगाओ। यहाँ पर चार खाने दिए गए हैं। पहले में लिखा है चीजों के नाम, दूसरे में क्या इनके कोने होते हैं, तीसरे में किनारों की संख्या और चौथे में कोनों की संख्या। चीजों के नाम। पहला, पासा। क्या इनके कोने होते हैं? सही। किनारों की संख्या रिक्त स्थान। कोनों की संख्या आठ। गेंद। क्या इनके कोने होते हैं? रिक्त स्थान। किनारों की संख्या रिक्त स्थान। कोनों की संख्या रिक्त स्थान। रबड़। क्या इनके कोने होते हैं? रिक्त स्थान। किनारों की संख्या रिक्त स्थान। कोनों की संख्या रिक्त स्थान। चूड़ी। क्या इनके कोने होते हैं? रिक्त स्थान। किनारों की संख्या रिक्त स्थान। कोनों की संख्या रिक्त स्थान। कागज की शीट। क्या इनके कोने होते हैं? रिक्त स्थान। किनारों की संख्या रिक्त स्थान। कोनों की संख्या रिक्त स्थान। यहाँ दी गई आकृतियों में से उन पर सही का निशान लगाओ जिनके कोने हैं। क्या इन आकृतियों में घुमावदार रेखाएँ हैं? इस पृष्ठ के अंतिम हिस्से में कुछ आकृतियाँ दी गई हैं, जैसे अर्धचंद्र की आकृति, अंग्रेजी वर्णमाला के सी अक्षर की आकृति, चार कोनों वाली आकृति, त्रिभुजाकार आकृति, अंडाकार आकृति, सीढ़ीनुमा आकृति और वृत्ताकार आकृति। क्या तुम केवल सीधी रेखाओं से ऐसी आकृति बना सकते हो जिसका कोई कोना ना हो? पृष्ठ संख्या छियासठ। Tangram. Tangram चीन की एक पुरानी पहेली है। Tangram के अलग-अलग टुकड़ों से हम कई जानवरों, इंसानों और चीजों की आकृतियाँ बना सकते हैं। इस किताब के 201 पेज पर तुम्हें चित्र में दिखाए गए Varg की तरह का एक Varg मिलेगा। इसे ध्यान से काटकर बाहर निकालो और उसके टुकड़ों को काटकर अलग करो। पाँच टुकड़ों का ये समूह पाँच टुकड़ों वाला Tangram कहलाता है। यहाँ पर एक आकृति पाँच भागों में बांटी गई है, जिसमें त्रिभुज, Varg और आयताकार आकृति हैं।
इन पाँच टुकड़ों का इस्तेमाल करके दी गई आकृतियाँ बनाओ। इसी पृष्ठ के अगले हिस्से में कुछ चिड़ियानुमा आकृतियाँ दी गई हैं। पृष्ठ Sankhya सड़सठ। एक, तुम्हारे Tangram में कितने Trikon हैं? क्या सभी आकार में बराबर हैं? पता लगाओ। दो, Tangram के दो छोटे Trikon का इस्तेमाल करके इन आकृतियों को बनाओ। पहला Varg, दूसरा त्रिभुज और तीसरा आयताकार आकृति। तीन, Tangram के कौन से ऐसे दो टुकड़े हैं जो बिल्कुल एक जैसे हैं? करके देखो। चार, चार और पाँच नंबर के टुकड़ों को लो। पता लगाओ कि Trikon के किस तरफ़ से तुम दूसरे टुकड़े को जोड़ सकते हो। पाँच, पता लगाओ कि टुकड़ा नंबर एक और दो में कौन सा किनारा बराबर है। इसी तरह बराबर किनारे ढूंढो। दो और चार में, एक और पाँच में, दो और पाँच में। सात टुकड़ों वाला Tangram. सात टुकड़ों वाले Tangram का चित्र यहाँ दिया हुआ है। पेज नंबर 201 से इसे काट निकालो। अब तुम इन टुकड़ों को काटकर अलग-अलग कर लो और अलग-अलग तरीकों से आकृतियाँ बनाओ। इस पृष्ठ के अंतिम भाग में एक Tangram दर्शाया गया है, जिसे सात टुकड़ों में बांटा गया है, जिनमें त्रिभुज, Varg और आयताकार आकृतियाँ हैं। पृष्ठ Sankhya अड़सठ। इस पृष्ठ के पहले भाग में एक बिल्ली और एक बत्तख की आकृति दी गई है। इन आकृतियों को बनाने की कोशिश करो। अब इन्हें भी बनाओ, पर केवल उन टुकड़ों से जो यहाँ लिखे गए हैं। क आकृति है छह भुजाओं वाली, केवल तिकोनों से। ख आकृति है Aayat, केवल टुकड़ा नंबर एक, दो, तीन और पाँच से। ग आकृति है Varg, केवल दो तिकोनों से। और घ आकृति है Varg, केवल टुकड़ा नंबर एक, दो, तीन, चार और पाँच से। पृष्ठ Sankhya उनहत्तर। इस पृष्ठ पर एक दृश्य दिया गया है जिस पर दो बच्चे दिखाए गए हैं। इनके नाम हैं गोलू और बीनू। ये बाजार जाकर दरियों की दुकान पर दरियाँ देखते हैं और आपस में बातचीत कर रहे हैं।
बुनाई के Pattern. गोलू और बीनू अपनी चाची के साथ बाजार गए। उन्होंने वहाँ कई दरियाँ देखीं। गोलू बोला, अरे वाह, इतने सारे रंग! बीनू बोली, इतनी सारी आकृतियाँ, गोल, Trikon, क्या क्या Pattern है। इनके किनारों पर तुम्हें किस तरह की आकृतियाँ दिख रही हैं, उन्हें अपनी कॉपी पर बनाओ। क्या कोई आकृति किसी Pattern में बार-बार आ रही है? कौन सी? ये आकृतियाँ कैसी रेखाओं से बनी हैं? क घुमावदार, ख सीधी और ग घुमावदार और सीधी दोनों। अपने कपड़ों, अपनी माँ की साड़ी, शॉल, चटाइयों और दरियों को गौर से देखो। क्या तुम्हें उसमें किसी तरह का कोई Pattern मिला? उसे अपनी कॉपी में बनाओ। पृष्ठ Sankhya सत्तर। फर्श के Pattern. क्या तुमने कोई ऐसा फर्श देखा है जिस पर डिजाइन हो? इस पृष्ठ के पहले भाग में फर्श का डिजाइन दिया हुआ है। क्या तुम्हें पता है कि ये डिजाइन कैसे बनाए जाते हैं? ये डिजाइन फर्श पर टाइलें या रंग बिरंगे पत्थर जमा कर इस तरह बनाए जाते हैं कि बिना खाली जगह छोड़े वो एक दूसरे के साथ जुड़ सकें। उदाहरण के लिए इस Tile की आकृति को देखो कि इसे किस तरह फिट किया गया है। अब इस छह Kinare वाली Tile को देखो। इस पृष्ठ के अंतिम हिस्से में एक और फर्श का डिजाइन दिखाया गया है। देखें कैसे इस आकृति की टाइलें बिना खाली जगह छोड़े फर्श को पूरी तरह ढकती हैं। पृष्ठ Sankhya इकहत्तर। एक, यहाँ बीच में चार टाइलें हैं। इन टाइलों के आसपास चार Pattern बने हैं। लाइन खींचकर मिलान करो कि कौन सा Pattern किस Tile से बना है। यहाँ पर एक चित्र दिया गया है जहाँ बीच में चार टाइलें दिखाई गई हैं जो वर्गाकार, त्रिभुज और छह भुजाओं वाली हैं। इन चार टाइलों से चार Pattern बनाए गए हैं जो आयताकार और छत्ताकार हैं। तुम अपनी टाइलें खुद बना सकते हो और उनसे अपने Pattern बना सकते हो। इस किताब के पीछे तुम्हें कुछ टाइलें मिलेंगी। हर Tile को काटकर उसकी छाप बनाओ और उसमें रंग भरो। दो, नीचे दिए गए Pattern को पूरा करो। इस पृष्ठ के अंतिम हिस्से में एक आयताकार Pattern दिया गया है जिसमें विभिन्न त्रिभुज दर्शाए गए हैं।
पृष्ठ Sankhya बहत्तर। तीन। इस Pattern को पूरा करो। अब पेज नंबर सत्तर पर दिए गए Pattern को देखो। दोनों में छह Kinare वाली आकृतियाँ हैं, पर दोनों में क्या अंतर है? इस पृष्ठ के पहले हिस्से में एक Pattern दिखाया गया है, जिसमें त्रिभुज और छह भुजाओं वाली आकृतियाँ हैं। चार, खुशबू और हरीज आगरा में रहते हैं। एक दिन वो ताजमहल देखने गए। ताजमहल के फर्श पर नीचे दिखाया गया Pattern बना था। खुशबू ने कहा, मुझे इस Pattern में दो अलग-अलग तरह की टाइलें दिख रही हैं। हरीज बोला, मुझे लगता है कि केवल एक ही तरह की Tile का इस्तेमाल किया गया है। तुम्हें क्या लगता है? अपने दोस्तों से बातचीत करो। इस पृष्ठ के अंतिम भाग में एक Tile का Pattern दिया गया है, जो छह भुजाओं वाली आकृति से बना है। पृष्ठ Sankhya तिहत्तर। किस स्टाइल में Tile? ये Pattern इस स्टाइल से बने हैं, आयताकार। इस Pattern में तीन रंगों का इस्तेमाल किया गया है ताकि ये सीढ़ियों जैसा दिखे। जब दो रंगों का इस्तेमाल किया गया तो ये पीले और नीले फूलों का एक अलग Pattern बन गया। अलग-अलग रंगों के मेल से अपने Pattern बनाओ। चींटी बोली, मैंने इस Tile जैसी एक मिठाई देखी है। क्या तुमने इस आकृति को किसी और Pattern में देखा है? किसी दीवार पर, कपड़े पर, दरी पर या टोकरी पर? पृष्ठ Sankhya चौहत्तर। खजाने की खोज। फ्रैंक और जूही की मां ने उनके लिए उपहार छुपा रखा है, लेकिन वो चाहती हैं कि वो दोनों मिलकर एक खजाने की तरह उसे खोजें। उन्होंने उन लोगों के लिए कुछ निर्देश लिखकर रख दिए हैं। क्या तुम जूही और फ्रैंक की मदद कर सकते हो ताकि वो अपना खजाना ढूंढ सकें? एक, सबसे लंबे पेड़ से शुरू करो। रेखांकित, सबसे लंबे। दो, रास्ते पर आगे बढ़ो। रेखांकित, आगे। तीन, छठे Tile से बाईं ओर मुड़ो। रेखांकित, बाईं। चार, कुछ कदम चलने के बाद तुम्हें अपनी दाईं ओर एक पौधा दिखेगा। रेखांकित, दाईं। पांच, इस पौधे के सबसे पास खेल रहे बच्चे की फ्रॉक में रंग भरो। रेखांकित, सबसे पास।
छह, पौधे से फिर चलना शुरू करो। सात, चौथे Tile से दोबारा बाएँ मुड़ो। रेखांकित बाएँ। आठ, रास्ते में तुम पाओगे कि चौथी Tile का कोना टूटा हुआ है। रेखांकित कोना। नौ, तुम्हें वहाँ ज़मीन पर एक गेंद और एक बैट पड़े हुए मिलेंगे। उन्हें उठाना मत, केवल उनके चारों ओर गोल घेरा बना दो। रेखांकित गोल। दस, आगे बढ़ो और दाएँ मुड़ो। रेखांकित दाएँ। ग्यारह, तुम्हें एक आम का पेड़ दिखेगा। पेड़ पर कुछ आम भी दिख रहे हैं। पेड़ पर ग्यारह आमों में रंग भरो। रेखांकित पर। बारह, आम के पेड़ के आसपास कुछ घास बनाओ और रास्ते पर फिर से चलना शुरू करो। तेरह, जब तुम सीधे चलोगे तो तुम्हें एक घर दिखेगा। रेखांकित सीधे। और चौदह, उस घर के पीछे एक झोला है, उसे खोलो और तुम्हें उसके अंदर कुछ मीठा सा मिलेगा। रेखांकित पीछे। अब जरा बताओ, फ्रैंक और जूही की माँ ने झोले में क्या रखा होगा? पृष्ठ Sankhya पचहत्तर। इस पृष्ठ पर एक दृश्य दिखाया गया है जिसमें एक आम का पेड़ है, एक घर दिखाया गया है जिसके पीछे एक झोला रखा है, कुछ अन्य वृक्ष भी हैं और यहाँ पर फ्रैंक और जूही भी दिखाए गए हैं। साथ ही बैट और बॉल भी रखा है। शिक्षकों के लिए निर्देश। खजाने की खोज को कक्षा में करवाने से जगह की समझ को बढ़ाने में मदद मिलेगी। इस काम से बच्चों में स्थिति, ऊपर, नीचे, आगे, पीछे, दूरी, पास, दूर, आकार, बड़ा, छोटा, कोने और आकृतियों को पहचानने के कौशल का विकास होगा। ऐसी ही कुछ और गतिविधियाँ कराने से बच्चों को कई कौशलों के विकास में मदद मिलेगी। इसी के साथ पांचवां पाठ Akritiyon Ka Kamaal अब यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.